टॉप बेस्ट गेमिंग स्मार्टफून अंडर 7000 तो भी अगर आपने हाड़कोर गेमिंग करने हैं अगर आपका बज़र 7000 है बज़र 7000 के बड़ी रेंज में आपको सिक्स टागर अमस की बैंटरी भी जाएए बड़ी डेस्प्ले जाएए गेमिंग भी करना जाते हैं अगर आपका बज़र कब मैं मतलब 7000 है मैंने आपको पहले भी बता दिया अभी स्टाट करते हैं तो आज मैं आपको टॉप फोर स् स्मार्टफून की बात करूं सबसे पहले भी मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यह स्मार्टफून जो है वह आपको चार कल्स में देखने को मिल जाता है उसके बाद हम बात करें यह दो विट में देखने को मिलेगा 2GB RAM के साथ एंड 3GB RAM के साथ जो भी आपके प्राइज इसका बात कर देखने को मिल जाते हैं अपको इसली नॉमली कर सकते हो प्लस में आपको यह भी बता देना है जाता हूं कि इसका जो डिजाइन लुक है वो तो आपको अच्छी सौरी मिली जाती है उसके साथ इसकी बिल्ड क्वाल्टी बहुत ही तगड़ी देखती को मिल ज जाते हैं तो अगर आपका फून जो है वो गिर भी जाता है तो यह तूटने वाला नहीं है विकाज इसकी बिल्ड क्वाल्टी भी बहुत ही जादा अप पर है कलर बगार है मैंने आपको बताती है जो जो भी आपको सही लगता है आप उस कलर क्या जा सकते हो अभी बात कर इसके में स्पेसिफिकेशन की थोड़ा सा मैं आपको डीपली बता देता हूँ तो यह डिस्पले की बात को 6.5 इंच पी लैस LCD देखने को मिल जाते है प्रसैसर की बात करूँ मैंने आपको पहले ही बता दे कि आपको और को प्रसैसर इसमें देखने को मिल जाते है जो की 28 आनो उलिए टेकनोलीजी के साथ बेस्टा है बेंटरी की बात करूँ आपको 5000HD देखने को मिल जाते है camera की बात हो क्को डुएल कैमरा मिल जाता है Samsung Galaxy M02 देखने को मिल जाएगा तो मैंने आपको बता दिया Samsung Galaxy M02 के यार इसको नमबर 4 पर रखने का एक रीजन है यार बहुत ऐसे बंदे होते हैं जब मुझे ऐसे बंदे बहुत मैसेज गरते हैं जिनको non-channel smartphone नहीं जाए होते हैं अब Samsung के इस phone के और जा सकते हैं अगर आपका budget 7000 है तो आप 200 एक्स्टा पेक कर देना है और आपको 7200 budget range में Samsung Galaxy M02 देखने को मिल जाएगा प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ मैंने link परवाइड किया हुआ है description box में आपको देखने को मिल जाएगे अगर आपने चाओड करना है आप चाओड भी कर जब तो आपको long battery लाफ मिल जाते है camera quality भी इसकी back camera की सही है लेकिन selfie इसकी इतनी अच्छी नहीं आने वाली आप 7000 के budget range में इतना भी expect नहीं कर सकते कि आपको selfie भी बहुत अच्छी मिले आप 7000 के budget range में इतना नहीं expect कर सकते आँगे बात करते है number 3 की number 3 की बात करो number 3 पर यार मैंने रख़ा आपको C3 को अगर इस smartphone की बात करो सबसे पहले इसके price range की बात कर लेते तो यार ये smartphone आपको 7500 के budget range में देखने को मिलता है तो अगर आप extra pay कर सकते हो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा good deal होने वाली है because इसकी build quality बहुत सही है design look wise भी बहुत अपर है and specification की according देखा जाए तब भी ये smartphone थोड़ा सा आगे जला जाता है आपको 3 colors में ये smartphone देखने को मिल जाता है plus मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसमें आपको triple camera देखने को मिलेगा 2 win में देखने को मिलता है plus आपको micro SD card slot भी देखने को मिल जाता है मतलुँ आप अगर आपको store इंचादा जाए आप SD card use कर सकते हो plus dual same है तो अगर आपने dual same use करनी है तो परी आप normally easily कर सकते है तो Poco C3 आपको सही price range में देखने को मिल जाता है अभी बात कर लेते हैं मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ तो display की बात करूँ आपको 643 इंच IPS LCD देखने को मिल जाते है processor की बातों को एक दिन से मतलब दो दिन भी आपके normally निकल जाएंगे अगर आप चाहता यूजर नहीं करते तो आपके दो दिन तो normally ही निकल जाएगे plus आपको 10W का fast charger मिल जाता है camera की बातों को triple camera मिल जाता है 30MP के साथा selfie की बात करूँ आपको 5MP selfie मिल जाते है प्राइस की बात करूँ आपको 7500 के बजट में Poco C3 देखने को मिल जाएगा तो बही मेंन स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया Poco C3 के इसकी जो selfie है वो average देखने को मिल जाते है लेकिन जो back camera है उसकी quality आपको सही देखने को मिल जाते है इतनी अपर नहीं हो सकती लेकिन आपको average देखने को मिल जाते है लेकिन जो selfie है वो इसकी बिल्कुछ भी नहीं सही ठीक है मैं सच बोलूँगा जूठ नहीं बोलने को और इसका प्रसाइसर भी आपको तगड़ा देखने को मिल जाते है अगर आप gaming पुरा करना जाते है आप इसली कर सकते है 6000 मेज कीबैटरी मिल जाते है मतलों आपके दो मोझे प्रक्रिस दो भात करते है बना अन्हीं बना ओसरा नमबर टूटकी बात करे है नमबर टूपर यार मैं रखा Realme C11 को तो सबसे पहले बता देना चाहते हूँ यार इसका लुक बहुत ही ज़ादा अपर है अगर आपको लुक मैटर करती है डिजाइन मैटर करता है आपके लिए पॉफरक्ट डील होने वाला है Realme C11 पर इस smartphone के और जा सकते हैं इसके specification की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले भी मैं आपको बता देना चाहते हूँ कि दो colors में देखने को मिलता है दोनों colors इसको बहुत ही ज़्यादा suit करते हैं जो भी आप color लेना चाहते हो और ले सकते हो लेकिन मुझे gray color में जाधा ही लगता है आप देख लेना जो भी color आपको पसंद आता आप उसके और जा सकती हो आपको 6.5 इंच का HD Pro जिस्प्ले देखने को मिल जाएगा dual camera है ठीक है 5.5 इंच के साथ आपको selfie देखने को मिल जाएगे जिसपे आप 1080p पर video recording कर सकते हो प्रस में आपको बता देना जाते हो इसमें भी आपको media deck Helo G35 देखने को में देगा जो की 12 nanometer technology के साथ based है तो यह 12 nanometer technology के साथ based है तो आप gaming कर सकते हो easily normally कर सकते हो आपको कोई भी issue problem नहीं आने वाला अगर आपने call of duty यूज़ करने है या अगर आप जीवगारा खेलना जाते हो आप इसली normally खेल जाते हो आपको कोई भी problem इशू नहीं है अगर प्लस इसकी battery backup भी आपको अच्छा मिल जाता है design look मैंने आपको पहले बता दिया कि आपको अपर मिली जाता है तो भी अगर आपका बज़र 7000 है आप इस smartphone के और जा सकते हो बहुत ही ज़्यादा good deal आपके लिए हो सकते है आगे बात करते है number one की number one की बात को रहे number one पर यार मैंने रखा infinix smart 4 plus को तो सबसे पहले भी मैं आपको यही चीज़े कहा देना चाहता हूँ कि इसको number one पर रखा है ऐसा बिलकुल भी नहीं है कि यह number one पर है तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और जो मैं पहले आपको फून बता है वो ऐसे हैं वैसे ऐसा कुछ भी नहीं है ठीक है इसको number one पर रखा बिकरस इसका design इसके look and specification आपको सही देखने को मिल जाते हैं जैसे बाक्यों में देखने को मिलते हैं वैसे ही इसमें भी देखने को मिलेगे को ज़्यादा difference बगारा नहीं है ठीक है तो आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि यह चार colors में देखने को मिलता है face unlock बगारा भी देखने को मिल जाता है जो कि सच में एक plus point आ जाता है तो इसमें आपको से 1000 ms की battery भी देखने को मिल जाती है जो कि आपके दो दिन तो normally निकाल देंगे and इसमें आपको immediate tech का processor देखने को मिल जाता है जो कि 12 nanometer technology के साथ बेस्ट है तो भी अगर आपने gaming बैरा करनी है आपके लिए भी perfect है multitasking करना जाते हो आपके लिए perfect deal हो जकता है तो भी main specification मैंने आपको बता दिया Infinix Smart 4 Plus के तो यार इसके specification थोड़ी से ज़्यादा अच्छे है जितने भी मैंने आपको smartphone बताए बिकर्स आपको processor अच्छा मिल जाता है 600 image की battery मिल जाती है अच्छे color अच्छा design एंड जो display का size है वो भी आपको बड़ा देखनी को मिल जाता है 7000 के budget range में तो भी अगर आपने जाना Infinix Smart 4 Plus के और आप जा सकता है आपको पैसे खराब नहीं होने वाले अगर आप 7000 पे कर देते हो लिंक मैंने प्रवाइड किया आपको सभी के description box में देखने को मिल जाएंगे अगर आपको मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है अगर आपको मेरी वीडियो को लाइक करते ना इस्टाग्राम पर कर ले फोलो लिंक भुगा रहे आपको description box में देखने को मिल जाब उसको जाओड कर ले में वेल ते नाक्स्त वीडियो में वीडियो गसाओ तेंक्यो